नमस्कार दोस्तों, हमारे online tuition adda चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस class में अंग यानी अनुस्वार के मात्रा के तीन अक्षरों वाले बहुत सारे शब्दों को पढ़ना और लिखना दोनों सिखाने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। तो आइए बिना देरी किए हुए इस class को हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ देख सकते हैं दोस्तों कि ये है अन, और इसका मात्रा केवल एक बिंदी होता है, जो कि दो अक्षर वाले class को मैं कराया हूँ तो उसमें इसका चर्चा किया हूँ। यहाँ पे इसको बहुत अच्छा तरीके से हम लोग समझेंगे क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट class है। ये काफ़ी दोस्तों को इस class में बहुत दिक्कत होती है कि सर मुझे अंग, चंद्रबिंदु ये सब में बहुत दिक्कत होती है, तो इसलिए मैं इस class को आज लेकर आया हूँ। यहाँ पे इसका मात्रा एक बिंदी होता है जो किसी भी अक्षर में ऊपर लगता है, ठीक है, और इसका उच्चारण अंग के रूप में होता है। जैसे क पे लगेगा ऐसे तो कन, र पे लगेगा तो रन, म पर लगेगा तो मन, और और भी होता है। इसी बिंदी को हम लोग आधा म भी पढ़ते हैं, वो आगे मैं इसी class में बताऊंगा। तब तक आइए कुछ शब्दों को पहले हम लोग पढ़ कर देखते हैं, उसके बाद इसमें लिखने का भी प्रयास हम लोग करेंगे। यहाँ पे ये जो शब्द लिखा है इसको हम लोग पढ़ेंगे अंग क ल अंकल, अंकित अंकित, अंकुर अंकुर, अंगद अंगद। देखिए अंग होगा अंगार अंगार, संजय संजय, संग्रह संग्रह, हंसना हंसना। देखिए इसको हंसना नहीं पढ़ेंगे, क्या बोलेंगे हंसना हंसना, नाक से इसका उच्चारण करेंगे। यहाँ पे जो हम शब्द पढ़ रहे हैं इसको खूब ध्यान से आप सुनिए कैसे इसको हम पढ़ रहे हैं। देखिए काफ़ी इसमें अंतर आपको दिखेगा, क्योंकि जो सिंपल तरीके से जो शब्द बोला जाता है उसमें और जैसे ही ये बिंदी लग जाएगा तो उसमें कितना अंतर होता है। जैसे आरंभ आरंभ। अब यहाँ पे एक चीज़ समझिए कि ये जो हम पढ़े आरंभ, ऐसे आरंभ, तो यहाँ पे इस बिंदी को हम लोग आधा म पढ़े हैं, ठीक है। तो ये चीज़ देखिए क्या होता है कि शब्द पे डिपेंड करता है कि शब्द क्या कह रहा है। आरंभ, आरंभ ही इसको बोलेंगे, आरंभ नहीं बोलेंगे। यहाँ पे बिंदी का उच्चारण न के रूप में नहीं होगा। तो आपको क्या याद रखना है कि इसी बिंदी को कहीं हम लोग आधा न बोलते हैं और कहीं हम लोग इसको आधा म बोलते हैं, ठीक है। और इस, इसको हम लोग अनुस्वार के रूप में लिखते हैं। अभी भी नहीं समझ में आया तो आइए और भी शब्द को पढ़ते हैं और फिर आगे इसको और अच्छा तरीके से समझाएंगे इसी class में। संवाद संवाद, संपर्क संपर्क, यहाँ भी बिंदी को म हम लोग पढ़ रहे हैं, देख, देखते रहिए। वसंत वसंत। संभाल संभाल, यहाँ पर भी बिंदी को हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, आधा म पढ़ रहे हैं। संचार संचार, और यहाँ पे बिंदी को हम लोग आधा न पढ़ रहे हैं, ठीक है। संचार। सांसद सांसद। शंकर शंकर। लांछन लांछन। वंदन वंदन। वंदना वंदना। लंदन लंदन। लंबाई लंबाई, यहाँ पे बिंदी को हम लोग म पढ़ रहे हैं, ठीक है। लहंगा लहंगा। रंगत रंगत। लंग, ये ग में बड़ी की मात्रा रहेगा। लंगूर लंगूर। अंग्रेज अंग्रेज। मंजूर मंजूर। महंत महंत। मंथन मंथन। एक लाइन और पढ़ाने के बाद मैं आपको बहुत बेहतर चीज़ बताने वाला हूँ, थोड़ा सा इसको पढ़िए। भंडार भंडार। भंगूर भंगूर। मंडप मंडप। अब यहाँ पे आइए, ठीक है। मंडप जो लिखा है मंडप, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, मन ऐसे डप मंडप। अब बोले कि सर ये क्या, ये तो यहाँ पे जो ये, ये तो अड़ा है, इसका भी हम लोग बिंदी ही लिखेंगे। हाँ दोस्तों, इसका भी बिंदी ही लिखेंगे। अब मैं सबको यहाँ पे बताता हूँ कि किसको किसको हम लोग बिंदी के रूप में लिखेंगे, यानी किसका किसका अनुनासिक हो जाता है। जैसे यहाँ पे पांडव लिखा है, पांडव भी ऐसे लिखा जा सकता है, पांडव, ठीक है, पांडव। देखिए अड़ा अड़ा है यहाँ पे, ठीक है। मंडप, पांडव, ठीक है ना, झंडप, ठीक है ना। तो ये सब जो शब्द है इसमें अड़ा भी है। तो अब आपको क्या देखना है यहाँ पे, ये देखिए, ये जो बिंदी है ये आधा नौ, ठीक है, आधा नौ ऐसे भी लिखा जाता है, आधा नौ, आधा म, ठीक है, आधा म, आधा अड़, ठीक है, और आधा ग, ये भी याद रखिए, आधा ग। ये चार जो वर्ण है, ये चारों वर्णों का जब आधा होता है तो शब्द पे डिपेंड करता है कि जिस शब्द में अगर ये लगा है आधा अड़, इसका हम लोग बिंदी लिख सकते हैं। जहाँ पे आधा ग है उसका भी हम लोग बिंदी लिख सकते हैं। अंग्रेज, अंग्रेज देख रहे हैं ना, अंग्रेज, अंग्रेज।
यहाँ पे आधा म रहेगा, इसको भी हम लोग बिंदी लिखेंगे, और आधा न रहेगा, इसको भी हम लोग बिंदी लिखेंगे। अब चारों पे हम लोग शब्द देखते हैं। जैसे आधा न का हम बताए हैं, जैसे यहाँ पे अंगूर, देखिए अंगूर, अंग गुर अंगूर, तो यहाँ पे इस बिंदी का आधा न उच्चारण हुआ। अच्छा, अगर भंडार लिखना है, भंडार, तो देखिए भंडार, यहाँ पे आधा न होगा, ये अण देख सकते हैं, ये वाला आधा अण। यदि आपको रुक जाइए, यदि ये म का है तो जैसे लिखना है रंभा, संभाग, संभाग, तो कैसे लिखेंगे, स पे ऐसे अनुस्वार भा ग संभाग, या इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हैं स आधा म, ठीक है, भा ग संभाग, ऐसे भी लिख सकते हैं, तो समझ रहे हैं ना। तो इसी का कहीं पे आधा म है, कहीं आधा न है और कहीं पे अण है, तो ये काफ़ी अंतर है इसमें। इसलिए मैं बताता हूँ दोस्तों कि class को लास्ट देखा कीजिए। देखिए और भी आगे ऐसे ही मिलेगा और आगे इसको हम लोग पढ़कर देखते हैं। बहंगी, बहंगी, बंधक, बंधक, बसंत, बसंत, बंदूक, बंदूक, पसंद, पसंद, बंदर, बंदर, बंजर, बंजर, पांडव, पांडव, पाबंदी, पाबंदी, पलंग, पलंग, पंकज, पंकज, नारंगी, नारंगी, तिरंगा, तिरंगा, घघरा, घघरा, इसको हम लोग घघरा पढ़ेंगे, घघरा, पंकज, पंकज, मनदीप, मनदीप, चंचल, चंचल, अंदर, अंदर, दंगल, दंगल, नंबर, नंबर, नंदन, नंदन, जयंत, जयंत, जंगल, जंगल, गंदगी, गंदगी, गंभीर, गंभीर, जयंती, जयंती, जंजीर, जंजीर, जंतर, जंतर, मंतर, मंतर, चिंतन, चिंतन, चांदनी चांदनी, करंट करंट। देखिए दोस्तों, इतना सारा शब्द मैं आपको इसमें पढ़ा दिया हूँ कि अगर आप अब कुछ भी पढ़ने जाएंगे और वहाँ पे अगर बिंदी का सवाल आएगा तो समझिए कि यानी अनुनासिक स्वर का, अनुस्वार का, तो समझिए कि वहाँ पे यही शब्द मिलेगा, इससे एक्स्ट्रा कुछ नहीं मिलेगा। ठीक है, आइए और भी शब्द है, इसको भी हम लोग पढ़कर देखते हैं। चंदन चंदन, खूंखार खूंखार, चंपक चंपक, चंद्रमा चंद्रमा, खंजर खंजर, कलंक कलंक, कांग्रेस कांग्रेस, कुंडली कुंडली, कंबल कंबल, ईंधन ईंधन, इंजन इंजन, आतंक आतंक, अखंड अखंड, यही इसको ऐसे भी लिख सकते थे, अखंड और आधा अड़ ड ऐसे अखंड, ठीक ना, अखंड ऐसे भी लिख सकते थे। या लिखना पाखंड, पाखंड, तो पाखंड कैसे लिखेंगे, पाखंड पाखंड, ठीक ना। तो ये देख लिए कि कैसे अण भी जो है बिंदी हो जाता है, यानी अनुस्वार के रूप में ही लिखा जाता है। इंडिया इंडिया, पंडित पंडित, कंपास कंपास, कंगन कंगन, अंजलि अंजलि, बंगाल बंगाल, पंचाग पंचाग, पंचांग नहीं लिखा गया, ये पंचाग लिखा गया है, पंचांग अलग लिखाता है। पाबंदी पाबंदी, संसद संसद, बुलंद बुलंद, सुंदर सुंदर, अंतरा अंतरा, संतरा संतरा, अंतर अंतर। तो दोस्तों आज का class कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की class यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले class में। हैप्पी दिवाली, हैप्पी छठ पूजा। आप हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, यही आपको मेरे लिए शुभकामनाएं हैं। चलिए मिलते हैं अगले class में। जय हिंद।